नमस्कार and hello and welcome basic photography tutorial channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज के इस टॉपिक में हम जानेंगे डिजिटल कैमरा क्या होता है और इसके क्या-क्या प्रकार होते हैं, डिजिटल कैमरा कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों आज के टॉपिक में हम जानेंगे बेसिकली कैमरा क्या होता है और यह कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, टाइप्स ऑफ कैमरा हो गया, Dslr कैमरा क्या है। ज़्यादातर लोग सुनते हैं कि Dslr, Dslr ये क्या होता है और इसे Dslr क्यों कहते हैं, ये हम जानेंगे। इसके बाद Camera BODY PARTS के बारे में जानेंगे। इसके बाद में जो इसके लीडिंग पार्टिकुलर्स मोड हैं उनके बारे में जानेंगे और ये कैसे काम करता है इसके बारे में भी जानेंगे। तो दोस्तों आज के सेशन में आपको सारी चीज़ें अच्छे से पता चल जाएंगी कि कैमरा क्या होता है और ये कैसे काम करता है और आज तक किस टेक्नोलॉजी में किस टाइप के कैमरे आ चुके हैं। तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो कैमरा जानने से पहले दोस्तों एक बार रिफ्रेश होते हैं। आपने पिछले वीडियो में देखा होगा, जैसे कि बेसिक टाइप ऑफ फोटोग्राफी के बारे में मैंने बताया था। तो आज हम जानेंगे बेसिक टर्म्स के बारे में जो कि कैमरे के लिए रिक्वायर्ड है। जैसे कि हमें DSLR camera, digital single lens reflex camera जो होता है वो बेसिकली फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी दोनों हम यूज कर सकते हैं। तो फोटोग्राफी के लिए हम जैसे यूज करेंगे तो फोटोग्राफी में हम यूज करते हैं, तो फोटोग्राफी में बेसिकली वो कैमरा जो कि इमेज हम लाइट की हेल्प से ड्रॉ करते हैं किसी भी सेंसर पर या फिर किसी फिल्म पर, सेंसिटिव मीडिया पर, उसी को हम फोटोग्राफी कहते हैं। आप इसके बारे में ऑलरेडी जानते हैं दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं, इसके बाद में कैमरे के बारे में जानेंगे। कैमरा क्या है? कैमरा एक दोस्तों लाइट टाइट बॉक्स होता है जिसमें कि एक ही ओनली लेंस के द्वारा ही लाइट एंटर हो सकती है और कहीं से भी लाइट एंटर नहीं होती, इसलिए उसको लाइट टाइट बॉक्स बोलते हैं। नेक्स्ट उसमें उसका इस टाइप का अरेंजमेंट होता है कि उसके सामने लेंस होता है और पीछे की साइड में एक सेंसिटिव मटेरियल होता है जिस पर कि आपका इमेज फॉर्म अप होता है, रिकॉर्ड होता है, बनता है, जिसे आप सेंसर कहते हैं। और पहले फिल्म होता था, अब ये सेंसर पर रिकॉर्ड होता है और सेंसर और फिल्म के लिए हमने सेपरेट क्लास बना रखा है, उसे हम आपको बताएंगे और आप उसे रेफर कर सकते हैं, देख सकते हैं।
तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अभी इसमें एनालॉग फिल्म कैमरा क्या होता है और डिजिटल कैमरा होता है। इसमें बेसिकली दो टाइप के कैमरे हैं। फिर डिजिटल में हम उसके प्रकार देखेंगे कि डिजिटल में अगर है तो किस किस टाइप के डिजिटल कैमरे आज की जनरेशन के हिसाब से आ चुके हैं। तो आपने जैसे देखा है कि एनालॉग कैमरे क्या होते हैं, जैसा कि आप डिफरेंस देख पा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों एनालॉग फिल्म कैमरे में नेगेटिव पड़ता था, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये नेगेटिव है। नेगेटिव यूज होता था जो कि 35 एम एम का हम नेगेटिव यूज करते थे दोस्तों, जिसमें कि 36 एक्सपोजर होते थे। 36 एक्सपोजर होते थे। हम एक बार में 36 ही फ़ोटो क्लिक कर सकते थे। और जो डिफरेंस है एनालॉग और डिजिटल में, आप जानेंगे कि इसमें क्लिक करने के बाद, एनालॉग में क्लिक करने के बाद हम उसे देख नहीं सकते थे, इसको हम व्यू फाइंडर पर देख नहीं सकते थे, आफ्टर प्रोसेसिंग ही हम इसको देख सकते थे। लेकिन डिजिटल कैमरे में आप सेम टाइम देख सकते हैं। तो बहुत सारे मेरिट डीमेरिट हैं दोस्तों आज के हिसाब से। इसमें आप सेटिंग्स चेंज करके आप रिजल्ट पा सकते हैं जो आपको चाहिए। इसमें आपके आईएसओ के हिसाब से फिल्म आता था, उसके हिसाब से आप उसको यूज कर सकते थे। जैसा कि आप देख रहे हैं analogue 35 M M film camera है ये, और ये देखने में स्ट्रक्चर इसका ऐसा होता था। और इसमें ये सेंसर है। सेंसर भी दो तरह की टेक्नोलॉजी में बना हुआ है दोस्तों, सीमॉस एंड सीसीडी। इसके लिए भी आप से-, सेपरेट क्लास देख सकते हैं। सीसीडी होता है charge coupled device and CMOS होता है कम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। इसके लिए सेपरेट क्लास है दोस्तों। तो अभी हम इतना ही जानते हैं कि एनालॉग कैमरा क्या होता है और डिजिटल कैमरा क्या होता है। जैसा कि आप देख चुके हैं, सेम टाइम उस पर डिस्प्ले पर देख सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं डिजिटल कैमरे में, लेकिन एनालॉग में ऐसा नहीं था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आप जानेंगे कैमरे की हिस्ट्री के बारे में, डिजिटल कैमरे की हिस्ट्री के बारे में दोस्तों। जैसा कि आपने पहले एनालॉग देखा था, अभी हम डिजिटल कैमरा पढ़ेंगे। डिजिटल कैमरे में सबसे पहले ईस्टमैन कोडक एक इंजीनियर थे, 1975 में उन्होंने एक कैमरे को डेवलप किया था, जो कि जैसा बताया हैंडफुल ऑफ मोटोरोला पार्ट से बना हुआ था, जिसमें 16 बैटरीज लगती थी। लेकिन दोस्तों आज की टेक्नोलॉजी में आप देख सकते हैं, आज लिथियम बैटरी, आज के टाइम में लिथियम बैटरी है जिसकी ज़्यादा पावर रहती है और ज़्यादा रिचार्जेबल भी रहती है कंपेयर टू पहले जो pencil cell battery triple A size की जो यूज होती थी। और इसमें जो इन्होंने जो सेंसर यूज किया था वो सीसीडी था, चार्ज कपल्ड डिवाइस। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये पुराना टेक्नोलॉजी था, इस टाइप का कैमरा देखने में था, और आज की जनरेशन के हिसाब से ये 27 तक आ चुका है।
नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट हम देखेंगे टाइप्स ऑफ कैमरे क्या हैं। ये सभी डिजिटल कैमरे के बारे में हम जान रहे हैं दोस्तों। जैसा कि आपने कॉम्पैक्ट डिजिटल कैमरा देखा है, कॉम्पैक्ट डिजिटल कैमरा देख रहे हैं, ब्रिज कैमरा देख रहे हैं, Dslr देख रहे हैं, MIRRORLESS देख रहे हैं। तो दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा जानने वाली क्या बात है, जो ये कॉम्पैक्ट कैमरा है पहले नंबर का, इसमें क्या है कि पॉइंट एंड शूट कैमरा भी इसको बोलते हैं। जब इसको ऑन ऑफ बटन को प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक लेंस बाहर आता है, ऑफ करेंगे तो अंदर जाता है। ज़्यादातर आप लोगों ने दोस्तों इसको यूज भी किया होगा। नेक्स्ट है दोस्तों ब्रिज कैमरा। ब्रिज कैमरे में जो ये आप देख रहे हैं छोटा सा हम्प टाइप का उठा हुआ है, इसको हम ब्रिज बोलते हैं, इसलिए ये ब्रिज कैमरा टाइप का है। ये, ये भी डिजिटल कैमरा है दोस्तों, और इसमें भी लेंस बाहर आता था। नेक्स्ट, अब ये Dslr जो कैमरा है दोस्तों, मैक्सिमम लोगों ने ये यूज किया है, इसका ही एक बोलबाला था एक समय में और अभी भी है। अभी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के हिसाब से MIRRORLESS कैमरा जैसे कि आ चुका है फोर्थ नंबर पर, जैसे कि आप देख रहे हैं। और डिजिटल सिंगल लेंस कैमरे को हम रिफ्लेक्स कैमरा इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें हम कंफर्टेबल लेंस को यूज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं लेंस को, बट कॉम्पैक्ट कैमरे में हम लेंस को चेंज नहीं कर सकते थे। अभी हम बात करते हैं MIRRORLESS कैमरे की। MIRRORLESS में जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है, मिरर नहीं है, इसमें मिरर होता था क्योंकि व्यू फाइंडर में देखने के लिए, Dslr में व्यू फाइंडर में देखने के लिए एक मिरर 45 डिग्री पर लगा रहता था। जैसे कि आप वर्किंग प्रिंसिपल में देखेंगे उसके हिसाब से इसमें पेंटाप्रिज्म, इस पोर्शन पर पेंटाप्रिज्म रहता था और लाइट रिफ्लेक्ट होके आती थी, तब हमें व्यू फाइंडर में दिखाई देता था। लेकिन MIRRORLESS कैमरे में जैसे आप मोबाइल में डायरेक्ट देखते हैं, जो कि आपके सेंसर पर डायरेक्ट लाइट पड़ता है, सेम प्रिंसिपल पर काम करता है। नेक्स्ट दोस्तों आप देख सकते हैं डीएसएलटी जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, सिंगल लेंस ट्रांसलूसेंट है दोस्तों। इसमें ये ट्रांसलूसेंट, ट्रांसलूसेंट मतलब थोड़ा सा बहुत पतली थिन लेयर का मिरर रहता है, जो कि हल्की लाइट को रिफ्लेक्ट करता है और बाकी की लाइट को पास होने देता है। इसकी यही एक प्रॉपर्टी है, सेम MIRRORLESS की तरह ये काम करता है। आगे जानेंगे दोस्तों कॉम्पैक्ट डिजिटल कैमरा। जो पहले नंबर पर हमने कॉम्पैक्ट डिजिटल कैमरा डिस्कस किया है, जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, इसको पॉइंट एंड शूट कैमरा भी बोलते हैं, ऑटोमेटिकली काम करता है जैसा कि हमने पहले बताया। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, अब हम ब्रिज कॉम्पैक्ट की बात करते हैं। सेम ब्रिज कॉम्पैक्ट में भी दोस्तों ये भी एक तरह से कॉम्पैक्ट कैमरा ही है, इसमें भी लेंस बाहर आता है जैसे हम ऑन ऑफ करते हैं तो, और आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं।
सेटिंग को चेंज करके। नेक्स्ट आप देख रहे हैं दोस्तों ब्रिज कॉम्पैक्ट कैमरा, जैसा कि डिस्प्ले पर देख रहे हैं आप, आपने यूज भी किया होगा। इसमें दोस्तों बेसिक ही ऑटो सेटिंग दी हुई होती थी, जैसे कि आप देख रहे हैं ऑटोमेटिक, जो सेमी ऑटोमेटिक और ऑटोमेटिक है, shutter priority, aperture priority, program mode. तो नॉर्मल सेटिंग में आप इसको यूज करके अच्छा रिजल्ट पा सकते थे, आपको ज़्यादा मैनुअल सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों Dslr कैमरे की बात करते हैं तो Dslr camera आपने यूज किया है और आप देखेंगे आगे। इसमें जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं, देखने में ये Dslr camera इस टाइप का होता है। इसमें आप रिफ्लेक्स लेंस को चेंज कर सकते हैं अपनी इच्छा के हिसाब से। आप zoom lens, wide angle lens, whatever your requirement, आप उसे चेंज कर सकते हैं। और इसका वर्किंग प्रिंसिपल दोस्तों लाइट लेंस के थ्रू एंटर करता है और जो ये मिरर आप देख रहे हैं, जो आप मिरर देख रहे हैं तो दोस्तों जैसे कि लाइट इसमें एंटर करता है और जो आप ये मिरर देख रहे हैं, मिरर मिरर से 90 डिग्री पर ये लाइट ऊपर अपवर्ड रिफ्लेक्ट होता है और ये पेंटाप्रिज्म है दोस्तों। पेंटाप्रिज्म से क्रिटिकल एंगल की प्रॉपर्टी के अनुसार लाइट हमें सीधा दिखाई देता है। तो जैसा हमें ऑब्जेक्ट अपीयर हो रहा है सेम ऐसा ही इधर अपीयर होता है। तो ये व्यू फाइंडर प्रॉपर्टी है दोस्तों। और अभी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी में दोस्तों आप देखेंगे MIRRORLESS में, MIRRORLESS में दोस्तों डायरेक्ट जैसे कि मैंने पहले बताया आपको जो मोबाइल पर स्क्रीन मिलता है सेम ऐसे ही इसमें दिखाई देता है, सेम दिखेगा जैसे आपको मोबाइल में दिखता है सेम इसमें दिखाई देता है। जो आपको दिख रहा है वही होगा। अभी आप पूछेंगे कि व्यू फाइंडर में कैसे दिखाई देगा अगर डायरेक्ट सीधा लाइट सेंसर पर पड़ रहा है तो। तो दोस्तों इसमें व्यू फाइंडर इलेक्ट्रॉनिकली दिखाई देता है, वायर के थ्रू इसको व्यू फाइंडर की तरफ आउटपुट दिया जाता है और आप देख सकते हैं सेम प्रॉपर्टी और सेम मोड, शूटिंग मोड्स आप Dslr की तरह इसमें चेंज कर सकते हैं दोस्तों। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है दोस्तों, अभी ये कॉम्पैक्ट भी हो चुके हैं, लाइट वेट भी हो चुके हैं और कॉस्टली भी हैं और धीरे धीरे करके जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है दोस्तों ये सस्ते भी होते जाएंगे। अभी दोस्तों आप डिफरेंस देख सकते हैं दोनों में। ये देखिए MIRRORLESS कैमरे में और Dslr कैमरे में क्या अंतर रहेगा दोस्तों। सबसे पहले इसमें आप देखिए इधर जो ये दो नंबर के ऊपर जो मिरर है, ये वाला मिरर, इस कैमरे में मिरर नहीं है, मिरर नहीं है, इसलिए दोस्तों यहाँ पेंटाप्रिज्म लगा हुआ है, इसमें पेंटाप्रिज्म नहीं है। तो साइज में भी आप दोस्तों डिफरेंस देख सकते हैं, इसका साइज बहुत बड़ा है और इसका साइज छोटा है। तो दोस्तों ये पेंटाप्रिज्म वाला पोर्शन हट गया तो ये इसका साइज कॉम्पैक्ट हो गया है। और सेंसर की पोजीशन आप दोस्तों देख सकते हैं, क्योंकि मिरर था तो वो उसके पीछे सेंसर लेना पड़ता था, अभी आप सेंटर में सेंसर कर दिया है MIRRORLESS में, ये देखिए।
तो दोस्तों जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है उसी हिसाब से हमें रिजल्ट मिलते जा रहे हैं और अच्छे से अच्छे कैमरे प्राप्त हो रहे हैं दोस्तों। ये ट्रांसलूसेंट कैमरे की हम दोस्तों बात कर रहे थे, ये ज़्यादातर सोनी अल्फ़ा कैटेगरी में आप देख सकते हैं। ये कैमरे हैं Dslr की तरह हैं, सेम है दोस्तों, और इनका फंक्शन भी स्मूथ है, लेकिन इसमें एक ही थिन, थिन लेयर है इसका। ये जो मिरर है ये ट्रांसलूसेंट मटेरियल का बना हुआ है, थिन मटेरियल का बना हुआ है दोस्तों। यही इसमें एक बेसिक अंतर है दोस्तों। नेक्स्ट हम कैमरे के पार्ट्स के बारे में जानेंगे दोस्तों, Dslr कैमरे के पार्ट्स के बारे में। सबसे पहले जब आप क्लिक करते हैं, ये शटर रिलीज बटन है दोस्तों, ये जैसे कि आप देख रहे हैं शटर रिलीज बटन ये वाला। जब कैमरे को हा-, वन एंड हाफ क्लिक पर फ़ोटो खींचना चाहिए हमेशा। यदि कोई कंटिन्यू डायरेक्ट प्रेस कर देता है तो फ़ोटो तो क्लिक होता है दोस्तों, एक्सपोजर क्लिक होता है, लेकिन वो फोकस में है या नहीं है ये कन्फ्यूजन रहता है, इसलिए वन एंड हाफ क्लिक होता है। पहले आप हाफ हाफ क्लिक कीजिए तो फोटोग्राफ क्लिक नहीं होता है। जैसे ही आप देखेंगे व्यू फाइंडर के थ्रू आपका फ़ोटो फोकस में आता है तो आप उसको कंटिन्यू प्रेस कर सकते हैं और फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों कैसे कैमरा फोकस करता है ऑटो मोड में, आप देख रहे हैं। सबसे पहले ए एफ असिस्ट एक इल्यूमिनेटर लाइट होती है जो कि आप ये देख रहे हैं, ये डिस्टेंस बीम तक जाता है, सब्जेक्ट तक ये बीम जाता है और वहाँ से बैक आता है तो कैमरा को बताता है कि सब्जेक्ट इतनी दूर पर है, तब ये कैमरा ऑटोमेटिक सेटिंग को सेट करता है और फोकस करता है। उस हिसाब से आप फोटो क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों जो ये हम्प बना हुआ है आप इस पर देख सकते हैं, इसको हॉट शू एसेसरीज है ये दोस्तों। इसमें आप कोई भी एडिशनल कॉन्टैक्ट्स होते हैं, कोई भी एडिशनल डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं, फॉर स्टूडियो लाइटिंग के लिए ट्रिगर कर सकते हैं, extra light flash gun use कर सकते हैं, स्पीड लाइट यूज कर सकते हैं। जो आपको मैकेनिज्म इसमें चाहिए वो आप माइक वगैरह कुछ भी आप इसमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आईलेट फॉर कैमरा स्ट्रिप, जैसा कि आप देख रहे हैं आईलेट है, गले में स्ट्रैप को डालने के लिए सेफ्टी और हैंडलिंग के लिए इजी रहता है, इसलिए आईलेट्स दोनों साइड में लेफ्ट और राइट CAMERA BODY के दिए जाते हैं दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों आप देख सकते हैं फ्लैश मोड बटन, ये देख रहे हैं फ्लैश मोड बटन। दोस्तों इसको आप प्रेस करेंगे तो फ्लैश पॉपअप फ्लैश बोलते हैं, जो कि ये वाला फ्लैश गन है, ये अप हो जाएगा। पॉपअप मतलब, पॉपअप का मतलब होता है फुदक कर खुलना ऊपर। जैसे आप बटन को प्रेस करेंगे तो पॉपअप हो जाएगा, फिर इसको आप जेंटली प्रेस डाउन करके इसको क्लोज कर सकते हैं।
नेक्स्ट दोस्तों आप फंक्शन बटन देख सकते हैं। फंक्शन बटन का काम रहता है कि आप किसी भी एक इंडिविजुअल काम को इस बटन को डिसाइड कर सकते हो, असाइन कर सकते हो। यदि आपने फंक्शन बटन को आईएसओ का काम दे रखा है सेटिंग में जाकर, जैसे ही आप फंक्शन बटन दबाएंगे तो आईएसओ ऑटोमेटिकली हाईलाइट हो जाएगा। यदि आपने वाइट बैलेंस का दे रखा है तो वाइट बैलेंस हो जाएगा। आप कोई भी काम इसको दे सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आप देखेंगे लेंस रिलीज बटन। ये जो बटन है, यदि आप लेंस को ऐसे ही रोटेट करेंगे तो टूटने के चांस हैं। इसको आपको जेंटली प्रेस करके ही रोटेट करना है एंटी क्लॉकवाइज, तभी ये अनलॉक होगा। और जो ये वाइट पॉइंट आप देख रहे हैं, ध्यान से देखिए, जो ये वाइट पॉइंट है ये सेम CAMERA BODY और लेंस पर होता है। ये Nikon में वाइट पॉइंट होता है और Canon में रेड कलर का बॉक्स या फिर वाइट कलर का स्क्वायर में रहेगा ये पॉइंट दोस्तों। Nikon में पॉइंट के रूप में रहता है और Canon में स्क्वायर में रहता है। तो दोनों को अलाइन करने के बाद ही आपको रोटेट करना है, तब ये लॉक और अनलॉक होता है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों आप देख सकते हैं मैनुअल फोकस स्विच। ये ऑटो और मैनुअल फोकस स्विच रहता है। यदि आपको लेंस को ऑटो में रखना है तो आप ऑटो में रख सकते हैं, मैनुअल में रखना है तो मैनुअल में रख सकते हैं। इसमें दोस्तों कंडीशन यही है, अच्छा रिजल्ट लेने के लिए अगर आपका लेंस मैनुअल में है तो कैमरा भी मैनुअल में होना चाहिए, तो उससे अच्छा रिजल्ट होता है। और कैमरा अगर आपका ऑटो में है तो कैमरा लेंस भी ऑटो में ही होना चाहिए। वाइब्रेशन रिडक्शन दोस्तों ये देख रहे हैं, जो यदि किसी का हैंड शेक करता है, थोड़ा भी जर्क होता है, वाइब्रेट करता है, तो उसको इसमें साइलेंट वेव मोटर होता है दोस्तों, वो इसको कंट्रोल करता है इसके शेकी मूवमेंट को। इसलिए आप वाइब्रेशन रिडक्शन हमेशा ऑन पोजीशन में रख सकते हैं और ये सभी के लिए हेल्प करता है दोस्तों। अब बात आती है दोस्तों, ये वाइब का वो हमारा फोटो सेक करता है। यदि आपकी शटर स्पीड 80 से कम है, 80 से कम है तो सेकी होने के चांस ज़्यादा रहते हैं बाई मैन हैंड हेल्ड। यदि हाथ से आप फोटोग्राफी कर रहे हैं और शटर स्पीड आपका 80 से कम है तो आपका फोटो ब्लरी होने के चांस ज़्यादा हैं। नेक्स्ट दोस्तों कैमरा लेंस है। जैसे कि आप जानते हैं ये कैमरा लेंस है और इस पूरे को कैमरा लेंस असेंबली बोलते हैं। नंबर ऑफ लेंसेज का ये कॉम्बिनेशन है दोस्तों। नेक्स्ट बढ़ते हैं दोस्तों पार्ट्स के बारे में। अभी हमने वन बाई वन हम पार्ट्स देख रहे हैं। जैसे कि हमने बताया ये shutter release shutter release button बोलते हैं इसको, जिससे कि फ़ोटो क्लिक होता है। ये मोड डायल है दोस्तों, इस पर बहुत सारे मोड होते हैं, आप अपनी सूटेबिलिटी के हिसाब से उसको चेंज कर सकते हैं। ये हॉट शू रहता है, या कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। पहले हमने Nikon के बारे में देखा, अब ये Canon में सेम पेंटाप्रिज्म हम्प रहता है ये वाला दोस्तों। नेक्स्ट आप देख सकते हैं लेंस रिलीज बटन देख रहे हैं आप, इमेज सेंसर देख रहे हैं बैक साइड में। ये कैमरा ग्रिप है, इसको आप लिटिल फिंगर और रिंग फिंगर से ग्रिप बना सकते हैं और इंडेक्स फिंगर को फ्री छोड़ सकते हैं फॉर शटर रिलीज बटन के लिए। नेक्स्ट दोस्तों, पार्ट्स ऑफ Dslr कैमरा चल रहा है, आप देख रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं, वन बाय वन हम इस पर आते हैं। सबसे पहले जो आप ये पोर्शन देख रहे हैं इसको व्यू फाइंडर बोलते हैं दोस्तों। इसके बाद में auto exposure auto focus lock button है दोस्तों। जब आप प्रैक्टिकल करेंगे तो आप इसका यूज देख पाएंगे। ये कमांड डायल है दोस्तों, इससे आप चेंज कर सकते हैं जो भी चीज़ आपने सेलेक्ट कर रखी है। ये मूवी रिकॉर्ड बटन है, हर जगह आपको मूवी रिकॉर्ड का सेम रेड कलर का पॉइंट दिखाई देता है, एक बटन दिखता है, यही है। एल भी लिखा हुआ है दोस्तों यहाँ पे छोटा सा। यदि आप इस स्विच को ऑन एल लाइव की तरफ करेंगे तो ये वीडियो मोड में आ जाएगा और आप वीडियो को ऑन ऑफ ऑफ पॉज कर सकते हैं इस बटन से। नेक्स्ट दोस्तों आप देख सकते हैं मल्टी सिलेक्टर, ये वाला left right up down and centre में ओके है इसके दोस्तों। तो मल्टी सिलेक्टर से सेटिंग को चेंज कर सकते हैं। इधर आप देख रहे हैं स्पीकर का दोस्तों, इधर होल रहते हैं, यहाँ से अगर आप बोलेंगे तो आवाज़ रिकॉर्ड होती है। नेक्स्ट डिलीट का हो गया दोस्तों, ये मॉनिटर और डिस्प्ले हो गया। सेम आपके लेफ्ट साइड में ये इतने सारे ऑप्शन दे रखे हैं, प्लेबैक बटन है, मेनू बटन है, जूम बटन है, हेल्प है, जूम इन आउट हो गया, इन्फो बटन हो गया दोस्तों। <clears throat> नेक्स्ट आप देखेंगे दोस्तों इंटरनल व्यू क्या है कैमरे का। ये Canon कैमरे का आप थ्री डी व्यू देख सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। सबसे पहले यह इधर लेंस असेंबली होता है, इधर इसके आगे लाइट आएगा, इस पर मिरर पर पड़ेगा, मिरर से ऊपर पेंटाप्रिज्म से होते हुए फिर आपको इधर व्यू फाइंडर में दिखाई देगा। इधर जो दोस्तों ये फाई का जो सिंबल है, आपको इस तरह का जो सिंबल दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये सिंबल आपकी जो सेंसर है उसकी पोजीशन को शो करता है कि इस पोजीशन पर आपका सेंसर है दोस्तों। इसको फाई बोलते हैं, हॉरिजेंटल मैथमेटिकल में बनाएंगे, और ये वर्टिकल सिंबल दिखाता है कि CAMERA BODY के इस लाइन पर है दोस्तों, इस लाइन पर इस तरह से दिखाता है ये। तो हमारा जो सेंसर अभी है वो CAMERA BODY के इस पोर्शन पर है दोस्तों, ये जो दिखा रखा है जैसा कि आप देख रहे हैं। तो दोस्तों ये इंटरनल मैकेनिज्म आपको एक रेफरेंस के लिए व्यू है कि इसके इतना टेक्निकल में जाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट आप देख सकते हैं अदर साइड से देख सकते हैं इसका इंटरनल व्यू। बैटरीज इसकी कहाँ होती है ये जानकारी भी होना बहुत ज़रूरी है। अभी लिथियम बैटरी आती है इधर रहती है, सेंसर इसके बैक साइड में रहता है, इधर रहता है पीछे। ये लेंस असेंबली है, combination of number of pieces of lenses है। ये एलिमिनेटर है दोस्तों, शटर रिलीज बटन हो गया, हॉट शू हो गया, कौन सी पोजीशन कहाँ पर है दोस्तों, इस तरह से लाइट रिफ्लेक्ट होकर आपको मिलती है दोस्तों। और इधर रिकॉर्ड होती है और इधर मीडिया में स्टोर रहती है दोस्तों।
आप देख सकते हैं इसका वर्किंग प्रिंसिपल देख सकते हैं, फोकसिंग क्या करता है, कैसे करता है, शटर कहाँ है, अपर्चर कहाँ है दोस्तों, ये आप देख रहे हैं। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था, एक पेंटाप्रिज्म रहता है, जिस पेंटाप्रिज्म इसकी पांच भुजाएं होती हैं, इसलिए इसको पेंटाप्रिज्म बोलते हैं। इसकी प्रॉपर्टी होती है क्रिटिकल एंगल के थ्रू ये 90 डिग्री पर लाइट को रिफ्लेक्ट करके आपको व्यू फाइंडर पर दिखाई देता है। और इसके बैक साइड में होता है सेंसर दोस्तों। जब ये मिरर अप हो जाता है, ये वाला मिरर अप हो जाता है शटर रिलीज बटन करने के बाद, तो डायरेक्ट लाइट हमारी सेंसर पर पड़ती है और हमें इमेज रिकॉर्ड होकर प्राप्त होती है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट मोड को देख सकते हैं, जैसे कि कैमरे में मैंने बताया था। अभी आप ये वाला फुल्ली ऑटो है, यदि ग्रीन कलर का बॉक्स है तो उसको हम फुल्ली ऑटो मोड बोलते हैं। वो ऊपर वाला जो आप इमेज देख रहे हैं फुल्ली ऑटो में लिया गया है दोस्तों। नीचे वाला पोर्ट्रेट में दोस्तों, पोर्ट्रेट को आप ले सकते हैं। अभी इसके साथ साथ फोटोग्राफी के साथ साथ दोस्तों आपको इसकी सेटिंग देख सकते हैं, इसकी सेटिंग क्या क्या है, और हमें rule one by third rule जो होता है उसके हिसाब से फोटोग्राफ लिया गया है। तो वन बाई रूल थर्ड देखने के लिए आप वीडियो को रेफर कर सकते हैं, इस पर पहले वीडियो बना चुका हूँ। नेक्स्ट दोस्तों आप इसके मोड्स के बारे में जानेंगे। कैमरे में डिफरेंट डिफरेंट मोड होते हैं, यदि आप उस मोड में रखकर फोटोग्राफी करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा रहता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें किस सेटिंग पर कौन सा फोटोग्राफ्स लिया गया है और क्या रिजल्ट है आपके सामने दोस्तों। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, पार्टिकुलर वर्क के लिए पार्टिकुलर वर्क के लिए मोड दे रखे हैं। यदि आप उसमें रखेंगे कैमरे की सेटिंग को और आप उसी हिसाब से रिजल्ट प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कौन-कौन से मोड होते हैं, आप, आप सारे कैमरे में देखेंगे तो यही मोड मिलेंगे, इसके अलावा कुछ ज़्यादा मोड होते नहीं हैं। तो डुअल प्रोग्राम मोड देखने को मिलेगा दोस्तों, हाई स्पीड प्रोग्राम मोड देखने को मिलेगा। ज़्यादातर आपको कॉमन मोड ये देखने को मिलते हैं, program, manual, shutter priority, aperture priority, auto, fully auto. तो दोस्तों ये मैनुअल को छोड़ के ये सभी सेमी ऑटो मोड हैं। बाकी के प्रोग्राम मोड हो गया, शटर प्रायोरिटी हो गया, अपर्चर प्रायोरिटी हो गया, और फुल्ली ऑटो दैट मीन्स वो फुल्ली ऑटो होता है। एक ये मैनुअल है, इसमें आपको सारी सेटिंग करनी पड़ती है। फुल्ली ऑटो में कैमरा ऑटोमेटिक सारी सेटिंग करता है, बट सेमी ऑटो में आपको कुछ सेटिंगें खुद करनी पड़ती हैं। डिफरेंट डिफरेंट कैमरों में आप देखेंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सिंगल फ्रेम शूटिंग मोड है, ये शूटिंग मोड हो गए दोस्तों, कंटिन्यूस लो, कंटिन्यूस हाई, जैसा कि आप देख रहे हैं ये शूटिंग मोड है दोस्तों। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, वो एक्सपोजर मोड है, ये शूटिंग मोड है दोस्तों।
नेक्स्ट आप फोकसिंग मोड देख सकते हैं दोस्तों। फोकसिंग, फोकस करने के लिए अगर आप कैमरे में मैनुअल फोकसिंग कर रहे हैं तो उसको रख सकते हैं, सिंगल सर्वो कर सकते हैं, यानी कि अगर एक ऑब्जेक्ट को आपको फोकस में रखना है तो इस तरह सिंगल सर्वो कर सकते हैं, और कंटिन्यूस सर्वो कर सकते हैं, यानी कि स्टिल और मूविंग दोनों के लिए आप कंटिन्यूस सर्वो में रख सकते हैं। नेक्स्ट आप देख सकते हैं दोस्तों मीटरिंग मोड क्या रहता है, किस पार्टिकुलर वर्क के लिए आप फोटोग्राफी कर रहे हैं। यदि आप एक स्पॉट के लिए कर रहे हैं, स्पॉट को आपको फोकस में रखना है तो आप स्पोर्ट्स मीटरिंग मोड को चूज कर सकते हैं। यदि फ्रेम के सेंटर में फोकस रखना है तो सेंटर में कर सकते हैं, और मैट्रिक्स एंटायर फ्रेम के लिए आप इसको चूज कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसे जैसे आप ये कैमरा सेटिंग को जानेंगे, यूज करेंगे, उस हिसाब से आपको इसका रिजल्ट मिलेगा और आप ऐसा अच्छे से इसको एक्सपीरियंस कर पाएंगे। नेक्स्ट आप देख रहे हैं दोस्तों Dslr कैमरे में दो तरह का रहता है, एक डी एक्स एक एफ एक्स। उसके लिए भी हमने बताया फुल फ्रेम जिसका साइज जो रहता है thirty six into twenty four M M size रहेगा सेंसर का, उसको हम फुल फ्रेम बोलते हैं, एफ एक्स बोलते हैं, और उससे छोटा सेंसर साइज होता है उसको हम डी एक्स बोलते हैं। तो दोस्तों टेक्नोलॉजी के हिसाब से जैसा कि आप देख रहे हैं 2011 से 20 तक कैमरा मॉडल का दिया रखा है, ये कैमरा मॉडल है, कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लेसन में आपने क्या-क्या जाना, सबसे पहले आपने जाना कैमरा क्या होता है, टाइप्स ऑफ कैमरा, फोटोग्राफी जाना, इसके बाद में Dslr कैमरे के बारे में जाना, कैमरे के जनरली Basic BODY PARTS के बारे में जाना, कौन-कौन से मोड होते हैं, क्या-क्या फंक्शन होता है, काम कैसे करता है दोस्तों ये जाना। उसके बाद में डिफरेंट टाइप के मोड्स जाने आपने, फोकसिंग मोड जाने, एक्सपोजर मीटरिंग मोड जाना, कैसे कैसे कर सकते हैं हम फोकसिंग। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपका कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और कोई क्वेश्चन है उसको भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहेगा। धन्यवाद।